Hello students, welcome to study hindi. आज हम वाच्य को पढ़ेंगे, जिसे अंग्रेजी में वॉइस भी कहते हैं, तथा इसके प्रकार को जानेंगे। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। चलिए सीखते हैं कि वाच्य क्या है। वाच्य क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि उसके लिंग तथा वचन का प्रयोग कर्ता, कर्म या भाव में से किसके अनुसार किया गया है, वह वाच्य कहलाता है। कहने का मतलब है कि वाक्य में क्रिया का जो भी रूप है, ठीक है, तो वो रूप किससे प्रभावित हुआ है? क्या वो कर्ता से प्रभावित हुआ है, क्या कर्म से प्रभावित हुआ है, या फिर भाव से? यही कहलाता है वाच्य। जैसे यहाँ एक वाक्य देख लीजिए, सीता गाना गाती है। तो हमें देखना किसको है? क्रिया के रूप को देखना है। तो यहाँ पर क्रिया के रूप क्या है? गाती है, मतलब स्त्रीलिंग एक वचन है कि नहीं। तो यहाँ पर जो ये स्त्रीलिंग एक वचन है, यह कर्ता के द्वारा प्रभावित है या फिर कर्म के द्वारा? कर्ता के द्वारा, ठीक है। सीता ये स्त्रीलिंग एक वचन है और उसी के अनुसार क्रिया भी क्या हुई यहाँ पर, स्त्रीलिंग एक वचन। तो, तो यह हुआ एक तरह का वाक्य है कि नहीं, जो कि कर्ता से प्रभावित है। अगला वाक्य देखिए, सीता द्वारा गाना गाया जाता है, ठीक है, तो यह एक वाक्य है। इसमें सीता क्या है? सेम स्त्रीलिंग एक वचन, लेकिन यहाँ पर क्रिया को देखें तो यहाँ क्रिया आपको अलग दिख रहा है, है कि नहीं, जाता है पुल्लिंग एक वचन दिख रहा है। तो यहाँ सीता का जो कर्ता का प्रभाव क्रिया पर नहीं पड़ रहा है, यहाँ पर कर्म का प्रभाव क्रिया को पड़ रहा है। जैसे सीता द्वारा गाना गाया जाता है, ठीक है, तो कर्म का प्रभाव किस पर पड़ रहा है? क्रिया पर पड़ रहा है। तो ये हो गया एक तरह का वाक्य। अगला और एक वाक्य देखिए, वृद्धा से चला नहीं जाता। यहाँ पर जो क्रिया है ना तो कर्ता से ही प्रभावित है और कर्म तो यहाँ है ही नहीं, तो ये एक अलग तरह का वाक्य है, ठीक है। तो अब हम इसे समझते हैं कि ऊपर के पहले वाक्य से पता चलता है कि उसकी क्रिया कर्ता के लिंग और वचन के अनुसार प्रयुक्त हुई है। जैसे कि हमने कहा कि ये क्या है, कर्ता के लिंग और वचन के अनुसार प्रयुक्त हुई है। दूसरे वाक्य की क्रिया कर्ता के लिंग और वचन के अनुसार ना होकर कर्म के लिंग और वचन के अनुसार प्रयुक्त हुई है। जैसे कि मैंने कहा कि ये क्या है, सीता से मतलब कर्ता से ये प्रभावित नहीं हुई है, बल्कि कर्म के अनुसार यह प्रयुक्त हुई है। वैसे ही तीसरा वाक्य देखें तो इस वाक्य में ना तो कर्ता पर बल है और ना ही कर्म पर, यहाँ भाव की प्रधानता है। ओके, तो यहाँ पर वृद्धा के अनुसार क्रिया नहीं लगा है और कर्म तो यहाँ है ही नहीं, है कि नहीं। तो ऐसे वाक्य में भाव की प्रधानता होती है। अब हम वाच्य के प्रकारों को देखेंगे, उसके अंतर्गत यह जानेंगे कि यह तीनों वाक्य किस किस वाच्य के अंतर्गत आते हैं और उन्हें कैसे पहचाना जाता है। तो चलिए देखते हैं वाच्य के प्रकार। hindi में तीन प्रकार के वाच्य होते हैं। कर्तृवाच्य, जिसे इंग्लिश में एक्टिव वॉइस भी कहा जाता है, कर्मवाच्य पैसिव वॉइस, भाववाच्य इम्पर्सनल वॉइस। तो सबसे पहले देखते हैं हम कर्तृवाच्य।
कर्तृवाच्य में कर्ता की प्रधानता होती है और क्रिया का लिंग, वचन व पुरुष कर्ता के लिंग, वचन व पुरुष के अनुसार होता है। तो जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पर कर्ता की प्रधानता होगी, है कि नहीं, कर्तृवाच्य। तो इसमें क्या है कि जो क्रिया है वो कर्ता के आधार पर ही बनेगी, ठीक है। तो जैसे माँ खाना पका रही है, तो पका रही है, है कि नहीं, तो रही है क्या है, स्त्रीलिंग, और माँ कर्ता क्या है, स्त्रीलिंग, तो इसी के अनुसार यह क्रिया बना है। तो माँ खाना पका रही है, तो यह कृतिवाच्य है। वैसे ही अगला सेंटेंस देखिए, क्रिकेट बच्चे खेल रहे हैं, ठीक है, तो बच्चे जो है क्या है, बहुवचन, तो उसी अनुसार क्रिया भी क्या हुआ, बहुवचन, तो ये भी कर्तृवाच्य कहलाएगा। तो जिस वाक्य की क्रिया में कर्ता के लिंग और वचन का प्रभाव हो, यानी कि कर्ता के लिंग और वचन के अनुसार ही क्रिया बनी हो, वही कहलाएगा क्या, कर्तृवाच्य। ओके, आगे बढ़ते हैं अब कर्मवाच्य पर। कर्मवाच्य में कर्म की प्रधानता होती है और क्रिया का लिंग, वचन व पुरुष कर्म के लिंग, वचन व पुरुष के अनुसार होता है। जैसे कि हमने फर्स्ट स्लाइड में दूसरा वाला सेंटेंस देखा था, है कि नहीं, जिसमें जो क्रिया है वो कर्ता के अनुसार नहीं लिखा जाता बल्कि कर्म के अनुसार लिखा जाता है। तो जैसे एक सेंटेंस देख लीजिए, एक वाक्य देख लीजिए, अनुराधा से केले खाए जाते हैं। तो पहले तो मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पर कर्ता कर्म कौन सा है। तो अनुराधा क्या है, कर्ता है, है कि नहीं, केले क्या है, कर्म है, और खाए जाते हैं क्या है, क्रिया है। तो यहाँ पर जो खाए जाते हैं जो क्रिया है वो क्या अनुराधा के अनुसार बैठे हैं? नहीं, किसके अनुसार आई है, केले के अनुसार, और केले यहाँ पर क्या है, कर्म है, तो ये इसलिए ये क्या कहलाएगा, कर्मवाच्य। तो अनुराधा से केले खाए जाते हैं, तो यहाँ पर केले पर बल दिया है, है कि नहीं, तो केले की प्रधानता है और उसी अनुसार जो क्रिया क्या है, कर्म के अनुसार है, ठीक है। अगला वाक्य देखते हैं, दादाजी से पत्र लिखा जाता है। तो यहाँ पर दादाजी कर्ता, पत्र कर्म, लिखा जाता है क्रिया। अब यहाँ पर जो क्रिया है वो कर्ता के अनुसार नहीं आया हुआ है, वो किसके अनुसार आया हुआ, कर्म के अनुसार। पत्र लिखा जाता है, है कि नहीं, पत्र पर बल दिया गया है और पत्र की प्रधानता है इसमें, इसीलिए पत्र के अनुसार क्रिया निर्मित है, तो यह भी कर्मवाच्य के अंतर्गत आएगा, ठीक है। तो कर्तृवाचक में कर्ता के अनुसार क्रिया होती है और कर्मवाच्य में कर्म के अनुसार क्रिया लिखी जाती है, ठीक है, और उसके ही वचन और लिंग के अनुसार भी क्रिया का वचन और लिंग निर्धारित होता है। तो उम्मीद है आपको ये कर्तृवाचक और कर्मवाचक समझ में आ गया होगा। अब मैं आगे बढ़ता हूँ भाववाच्य में।
भाववाच्य में भाव की प्रधानता होती है तथा क्रिया का संबंध ना तो कर्ता से होता है और ना कर्म से। इसमें क्रिया एक वचन पुल्लिंग रहती है और अकर्मक होती है। ठीक है, तो भाववाच्य में भाव की प्रधानता होती है और यहाँ पर जो क्रिया है वो कर्ता के अनुसार नहीं बनता और कर्म तो इसमें होता ही नहीं। इसमें भी कर्मवाच्य की तरह से या के द्वारा इनका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, जैसे हमने कर्मवाच्य वाक्य में देखा से है कि नहीं, से लिखा हुआ है, के द्वारा के अनुसार भी लिखा जाता है ये। तो वैसे ही भाववाच्य में भी से या के द्वारा का प्रयोग किया जाता है और यह अकर्मक होती है, मतलब इसमें कर्म नहीं होता। ठीक है, जैसे नेताजी से सहा नहीं गया। ठीक है, तो यहाँ पर कर्ता के आधार पर क्रिया नहीं निर्धारित है, है कि नहीं, यानी कि कर्ता की प्रधानता नहीं है, कर्म यहाँ है नहीं, तो यह वाक्य क्या हो गया, भाववाच्य। वैसे ही बच्चे से बैठा नहीं जाता, ठीक है, तो यह भी क्या है, भाववाच्य है। तो भाववाच्य की विशेषता क्या है कि असमर्थता या विवशता प्रकट करने के लिए इसमें नहीं शब्द भी प्रयुक्त होता है। जैसे अब लेटा नहीं जाता, बैठा नहीं जाता, ठीक है, या फिर अनुमति लेने के लिए जो वाक्य हम प्रयोग करते हैं, जैसे अब उठा जाए, चलो घूमने चला जाए, तो ये भी भाववाच्य के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि इनमें कर्ता की प्रधानता नहीं होती, कर्म तो इनमें होता ही नहीं, और जो ऐसे जो वाक्य हैं वो भाववाच्य वाक्य कहलाते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको यह कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य तीनों समझ में आ गए होंगे। अब इससे संबंधित कुछ तथ्य है जिसे हमें समझना होगा ताकि हम इन तीनों को और अच्छी तरह से समझ सके, इन तीनों में प्रयुक्त होने वाले वाक्य को और अच्छी तरह से जान सके। तो कर्तृवाच्य में जो वाक्य होता है वो सकर्मक भी हो सकता है और अकर्मक भी हो सकता है। ठीक है, जैसे बालक हंस रहा है तो इसमें कर्म नहीं है इसलिए यह अकर्मक है। दीपक कपड़े साफ कर रहा है, इसमें कर्म है तो यह सकर्मक है। ठीक है, तो कर्तृवाच्य में जो वाक्य होता है वो सकर्मक भी हो सकता है और अकर्मक भी हो सकता है। अगला है भाववाच्य के वाक्य कर्ता सहित या कर्ता रहित हो सकते हैं। तो भाववाच्य में क्या है, कर्ता हो भी सकता है और कर्ता नहीं भी हो सकता है। जैसे रवि से पढ़ा नहीं जाता, यहाँ कर्ता है, है कि नहीं। अब चला नहीं जाता, यहाँ कर्ता नहीं है, लेकिन ये दोनों वाक्य क्या है, भाववाच्य है। कर्तृवाच्य में यदि कर्ता के साथ ने का प्रयोग हो तो क्रिया उसके अनुसार ना होकर कर्म के अनुसार होती है। तो यह एक जानने वाली बात है कि कर्तृवाच्य में यदि कर्ता के साथ ने का प्रयोग है तो यहाँ पर जो क्रिया है वो कर्म के अनुसार होगी। जैसे उदाहरण में देख लीजिए, रमेश ने फिल्म देखी, रागिनी ने कविताएं लिखी, रुचि ने हाथी की सवारी की। तो यहाँ पर पहला वाक्य देखिए, रमेश ने फिल्म देखी, तो यहाँ पर रमेश पुल्लिंग एक वचन है, लेकिन क्रिया क्या है, फिल्म के अनुसार बनी है, है कि नहीं। तो ने के कारण क्या हुआ, कर्म की प्रधानता हो गई और कर्म के अनुसार क्रिया में परिवर्तित हुआ। तो ने का प्रयोग अगर कर्ता का साथ है तो जो kriya है वो कर्म के अनुसार बनेगी। रागिनी ने कविताएं लिखी, ठीक है, कविताएं लिखी, कविताएं के अनुसार ये लिखी है यहाँ पर। वैसे रुचि ने हाथी की सवारी की, तो हाथी की सवारी के अनुसार ही यहाँ पर kriya बैठाई गई है। तो इस प्रकार वाच्य से संबंधित कुछ तथ्य हैं जो हमें जानना होगा। अगर हम इसे समझ जाएंगे तो हम आसानी से वाच्य के वाक्य को अलग कर सकते हैं। आगे है कर्मवाच्य का प्रयोग निम्नलिखित स्थितियों में होता है। अब कर्मवाच्य का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है वो भी देख लीजिए। जहाँ कर्ता ज्ञात ना हो वैसे स्थानों पर भी कर्मवाच्य का प्रयोग होता है। ठीक है, जहाँ कर्ता ज्ञात ना हो, उदाहरण के तौर पर उपहार भेजे गए, ठीक है, यहाँ में कर्ता ज्ञात नहीं है। वैसे ही जहाँ कानूनी भाषा प्रयुक्त हो, जैसे सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है कि, या फिर जांच आयोग बिठाया जाए, है कि नहीं, तो कानूनी भाषाओं के अंतर्गत भी कर्मवाच्य का ही प्रयोग किया जाता है। वैसे ही किसी कार्य के लिए असमर्थता प्रकट की गई हो, जैसे मुझसे यह सवाल हल नहीं किया जाता, है कि नहीं, तो ये भी क्या है, कर्मवाच्य के अंतर्गत आएगा, असमर्थता प्रकट करने में। असमर्थता भाववाच्य में भी प्रकट की जाती है, लेकिन वहां पर क्या नहीं होता, कर्म नहीं होता, जिसकी वजह से वो क्या बदल जाता है, भाववाच्य में बदल जाता है। ठीक है, तो एक बार फिर से इसे देख लेते हैं। कर्तृवाच्य में जो kriya है वो कर्ता के आधार पर होती है कि नहीं, कर्ता के लिंग और वचन के आधार पर बनती है, और यह सकर्मक भी हो सकता है और अकर्मक भी हो सकता है। कर्मवाच्य की बात करें तो इसमें कर्ता हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। ठीक है, और कानूनी भाषा के प्रयोग में भी कर्मवाच्य का ही प्रयोग अधिकतर देखने को मिलता है, और साथ ही असमर्थता प्रकट करने के लिए भी कर्मवाच्य का प्रयोग किया जाता है, और से या के द्वारा, इनके द्वारा वाक्य निर्माण होता है। और भाववाच्य की बात करें तो भाववाच्य भी असमर्थता प्रकट करने के लिए होती है, लेकिन यहाँ पर कर्म नहीं होता, है कि नहीं। और जो kriya है वो कर्ता पर आधारित नहीं होती, कर्ता के अनुसार नहीं होती, बल्कि भाव के आधारित होती है। जैसे मोहन से हंसा नहीं जाता, सुनीता से उठा नहीं जाता, है कि नहीं, ये सब भाववाच्य के वाक्य हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको यह वाच्य विषय समझ में आया होगा। हम अपने अगले वीडियो में vachya parivartan को लेकर आएंगे, ठीक है, और उसे समझेंगे। तो, तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching.